बहुत हुआ सम्मान बेटा, बहुत हुआ सम्मान। बहुत हुआ सम्मान।
अब बहुत टाइम हो गया है, समझे? अब बस चुनाव की तैयारी शुरू कर दो। करो तैयारी है, पंजाब, यूपी, उत्तराखंड, चुनाव की तैयारी शुरू करो। क्या corona? अरे यार, corona वोरोना खत्म हो गया यार। लो, अबे मैं थोड़ी कह रहा हूं corona खत्म हो गया। हमारे देश की आदरणीय गृह मंत्री श्री amit shah जी ने बोला है कि मोदी जी तो नेतृत्व में corona की दूसरी लहर को निपटा दिया है। amit shah जी ने कहा है, तो इसका मतलब corona तो वाकई में है निपट गया होगा, खत्म हो गया होगा। नहीं, corona तो वैसे भी खत्म हो गया होगा, मुझे भी लगता है, क्योंकि जब amit shah जी बाहर निकल आए तो इसका मतलब corona खत्म ही हो गया होगा। क्योंकि जब तक corona चल रहा था, देश में जो माहौल था, कहां कहां मारा मारी, ऑक्सीजन, दवा, इंजेक्शन, हॉस्पिटल सब चल रहा था, त्राही त्राही मची हुई थी, corona का हाहाकार मचा हुआ था, तब तक आपको amit shah जी कहीं दिखाई पड़े? नहीं दिखाई पड़े। इसका मतलब जब corona था तब amit shah जी नहीं थे, कहीं थे। लेकिन अब जब amit shah जी सामने आ गए हैं, इसका मतलब वाकई में corona खत्म हो गया है। हाँ, बस हाथ मुंह पोंछ करके ऐसे ही चुनाव की तैयारी शुरू कर दो। अरे भाई यार, लो यार, ये कौन बोल रहा है कि फिर corona खत्म हो गया है तो बच्चों के एग्जाम क्यों कैंसिल किए? लोग यार बहुत नालायक लोग हो यार, है? बच्चों को यार, बच्चों का इस चुनाव से क्या लेना देना है? बच्चों के लिए corona खत्म नहीं हुआ है अभी, ये सिर्फ अभी चुनाव के लिए खत्म हुआ है यार। समझने की कोशिश किया करो, फालतू बात करते हो। हम्म? अरे बच्चे देश का भविष्य होते हैं। हाँ, तो देश के भविष्य को सुरक्षित किया गया है, और जो चुनाव है, चुनाव इन लोगों का भविष्य होता है, है? तो आप क्या चाहते हो, सिर्फ बच्चों के भविष्य का ख्याल करें और अपने खुद के भविष्य का ख्याल ना करें ये लोग? बात करते हो फालतू। हम्म? हाँ, तो हम तो ये कह रहे हैं कि ये चुनाव की तैयारी आप लोग एकदम शुरू कर दो। अब ये कौन बोल रहा है? हाँ? जो लोग मर गए हैं। अरे यार, ये पता नहीं कौन एंटी मोदी आदमी है जो बीच बीच में डिस्टर्ब कर रहा है। अरे जो लोग मर गए हैं, हैं, वो लोग वोट देने आएंगे क्या? वो लोग वोट देने आएंगे क्या? उनसे क्या लेना देना?
corona निपट चुका है और फिर हमारे मोदी जी ने कोरोना की दूसरी लहर से निपटने के लिए क्या क्या योगदान दिया है, तब कोरोना निपटा है, ऐसे थोड़ी निपटा है। मोदी जी ने देखो कितने हॉस्पिटल पे हॉस्पिटल, हॉस्पिटल पे हॉस्पिटल बनवा दिए, चारों तरफ बेड ही बेड, बेड ही बेड, कोई कमी नहीं रह गई है। इंजेक्शन, दवाइयां भर भर के पड़ी हुई, ऑक्सीजन का प्लांट इतने दबा दबा के गांव खेड़ों में ऑक्सीजन के प्लांट लगवा दिए हैं यार। हाँ, जिसको जितनी ऑक्सीजन लेनी है लो, और जरूरत ना पड़े तो उसी ऑक्सीजन से गुब्बारा भी फुला फुला के बेचो, इतनी ऑक्सीजन हो चुकी है। हाँ, मतलब स्वास्थ्य भी और रोजगार भी। मोदी जी के थॉट को समझ नहीं पाओगे, बहुत दूर तक सोचते हैं और सारी व्यवस्था किया है उन्होंने। हाँ, वैक्सीन, अरे यार वैक्सीन तो लबालब भर दी है पूरे हिंदुस्तान में, कहीं चले जाओ गली गली वैक्सीन की कमी नहीं है, लगवाने वालों की कमी है। ये जो विपक्षियों ने भड़का दिया है ना वैक्सीन को लेकर के, बस वैक्सीन की कमी थोड़ी है, दबदबा के बिलबिला रही है वैक्सीन पूरे देश में। हाँ, तो इन लोगों की तरफ से मतलब कोरोना को मोदी जी के नेतृत्व में निपटा दिया गया है। और वैसे भी मैं ये कह रहा हूं कि आदरणीय मोदी जी, नड्डा जी, amit shah जी, आप इन लोगों के चक्कर में मत पड़ो, आप लोग बस ये चुनाव की तैयारी शुरू कर दो, शुरू कर दो आप लोग। अरे यार, मैं भी कितना नालायक आदमी हूं, इन लोगों को बोल रहा हूं कि चुनाव की तैयारी शुरू कर दो। अरे इन लोगों ने तो पहले ही शुरू कर दी है। amit shah जी ने जो ये बोला है ना कि आदरणीय मोदी जी के नेतृत्व में कोरोना की दूसरी लहर को समाप्त कर दिया गया है, तो ये और क्या है, ये चुनाव की तैयारी ही तो है। हाँ, और उधर देखो मोदी जी ने बारहवीं के बच्चों की परीक्षा रद्द कर दी, रद्द की कि नहीं की? ठीक है। और फिर दूसरे दिन बच्चों की जो वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग चल रही थी उसमें अचानक मोदी जी भी पहुंच गए हैं, बच्चों से भी बात बात किया और उसके बाद में उनके मम्मी पापा से भी, तो उनके मम्मी पापा आकर के नहीं मोदी मोदी सर आपके हम बहुत बड़े फैन हैं, सर आपने कितना अच्छा काम किया है, और सर और सर मोदी मोदी है। तो ये क्या है, ये चुनाव की तैयारी ही तो है भाई। हम भी इन लोगों को समझा रहे हैं जो हमेशा चुनाव के मोड में ही रहते हैं। ये ससुरा नालायक बीच में कोरोना आ जाता है, हाँ? नहीं नहीं एकदम नहीं, मोदी जी ने काम बहुत अच्छा किया, जैसे बच्चों की जो परीक्षा रद्द कर दी। अच्छा कमाल की बात, बच्चों की परीक्षा रद्द कर दी, अनाउंस किया, और दूसरे दिन वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग में जाकर के बच्चों से रिएक्शन भी ले रहे हैं। बच्चों यह जो परीक्षा रद्द कर दिया कैसा लग रहा है? हाँ कैसा लग रहा है, कैसा लग रहा है, रिएक्शन लेने पहुंचे। वैसे बड़ी अच्छी बात है, अगर ये चुनाव की तैयारी ना होती ना तो रिएक्शन का क्या मतलब है।
मोदी जी, अगर रिएक्शन आपको लेना ही था तो बहुत सारे वो लोग जो ऑक्सीजन, दवा, हॉस्पिटल, बेड की कमी से जो लोग मर गए हैं, जिनके घरों में मातम मचा हुआ है, वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग करके कुछ हिंदुस्तान के उन परिवारों से भी मिल लेते। नहीं, लेकिन उनसे भाई फायदा क्या है? वो परिवार थोड़ी मोदी मोदी करेंगे, हा? अगर मोदी जी वाकई में अगर आपको रिएक्शन लेना ही था तो जब नोटबंदी आपने अनाउंस की थी तो नोटबंदी के बाद भी गांव-गांव, खेड़े, छोटे शहरों में लोगों के रिएक्शन लेने चाहिए थे आपको, हा? तो पता चलता कि ये जो आपने डिसीजन लिया है, पूछते जैसे बच्चों से आपने पूछा परीक्षा रद्द कर दी, कैसा लग रहा है, अच्छा लग रहा है, हल्का महसूस कर रहे हो। नोटबंदी के बाद भी रिएक्शन लेते मोदी जी। पिछले साल कोरोना में जब सब कुछ बंद था तब आपने वो कृषि कानून लपेट करके ठक से ठोक दिया, ठोक दिया, कोई बात नहीं है। फिर उसके बाद वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग करके रिएक्शन लेना चाहिए था किसानों से कि हमारे किसान भाइयों बहनों, ये जो हमने तीन कृषि कानून बनाए हैं, ये कैसा लग रहा है, अच्छा लग रहा है, मजा आ रहा है कि नहीं आ रहा है, पूछना चाहिए था। तब आपने रिएक्शन नहीं लिया। खैर, आपने तब रिएक्शन नहीं लिया तो अब तो आप फुर्सत में बैठे हो घर पे, इतने बड़े बड़े टीवी और इतनी बड़ी वाली टेबल, इतनी बड़ी वाली जिसके सामने आप बैठ जाते हो, ऐसा सब कैमरा वैमरा सब सिस्टम लगा करके, तो घर में अकेले बैठे हो और वो किसान बेचारे अभी भी छः महीने से ज़्यादा हो रहे हैं आंदोलन में बैठे हैं, अभी उनसे वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग करके बात कर लो। फुर्सत में आप भी वो भी एक मुद्दे ही निपट जाता। आपने तो बोला था कि एक कॉल दूर है, है? वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग से बात कर लेते। अगर आपको रिएक्शन लेना ही था तो जिन लोगों को आपने उज्ज्वला योजना के तहत गांव-गांव तक गरीबों को दूर-दूर तक आपने गैस के जो सिलेंडर भेजे, बड़ा अच्छा काम किया आपने, तो उन लोगों से भी रिएक्शन ले लेते आप कि भाइयों बहनों, ये जो आप लोगों को हमने ये जो सिलेंडर भेजे हैं उज्ज्वला योजना के तहत, इसको आपने दोबारा कभी भरवाया कि नहीं? भरवाया कि नहीं? कितनी बार भरवाया? अब क्यों नहीं भरवा रहे हो? पूछना चाहिए था अगर आपको रिएक्शन लेना था। लेकिन आपको भी पता है कि वहां पर तो मोदी मोदी होना नहीं है, तो जहां पर मोदी मोदी हो वहां पर आप रिएक्शन लेने भी पहुंच गए।
है? बच्चों की वजह से मतलब मोदी जी को बड़ी चिंता है। बंगाल में इलेक्शन चल रहे थे, रैली छोड़ करके परीक्षा पे चर्चा करने आए थे और उसी परीक्षा को अब मोदी जी ने खुद रद्द कर दिया, क्योंकि शायद मोदी जी को लग रहा होगा कि यार हमने बच्चों को जो सिखाया परीक्षा पे चर्चा की, कठिन प्रश्न के जवाब पहले दो, हैं, और आसान के बाद में दो, यार कहीं ये बच्चे भी बंगाल की तरह फेल ना हो जाए, इससे अच्छा रद्द कर दो, निकल को मामला अपने ऊपर आ जाएगा। क्योंकि मोदी जी ने भी बंगाल में यही किया था कि कठिन प्रश्नों के जवाब उन्होंने पहले दिए, बस उसी चक्कर में निपट गए। अच्छा, मोदी जी को क्या है कि जहां पे क्रेडिट मिलता है वहां पर वो आराम से कुर्सी डाल करके बैठ जाएंगे। हाँ, अब पूरा डिटेल में पूछेंगे, जैसे कल बच्चों से पूछ रहे थे, जहां पे क्रेडिट मिलेगा। बच्चों के परीक्षा, इनके स्वास्थ्य को देखते हुए जान है तो जहान है, बच्चे भविष्य हैं, परीक्षा रद्द करो। दूसरे दिन पहुंच गए, कैसा लग रहा है? मतलब परीक्षा रद्द की तो मोदी मोदी, वहां पर क्रेडिट। लेकिन जब पेट्रोल के रेट बढ़ते हैं, डीजल के रेट बढ़ते हैं, रसोई गैस के भाव बढ़ते हैं, तो वो तो इंटरनेशनल मार्केट का जो भाव है ना, ऊपर नीचे होता है, उसकी वजह से बढ़ा है, उसमें मोदी जी का कोई लेना देना नहीं है, समझ रहे हैं? तो जहां पे क्रेडिट वो मोदी जी, और जहां पर नहीं नहीं वो हमारा लेना देना नहीं है। अभी कोरोना की दूसरी लहर में पूरे देश में लाखों लोग मर गए। अब जो लोग मरे हैं वो सिस्टम की कमी से मरे हैं, हाँ वो सब सिस्टम की कमी से मरे हैं। और जो लोग बच गए हैं उन्हें मोदी जी ने बचा लिया। बताया ना अमित शाह जी ने कि कोरोना की दूसरी लहर को मोदी जी के नेतृत्व में निपटा दिया गया, तो जो बचे हैं उनको मोदी जी ने बचा लिया है। तो ये चुनाव की तैयारी नहीं है तो और क्या है? तो इसका मतलब आप ये समझ करके चलिए कि ये कोरोना वोरोना खत्म हो गया। भाई अमित शाह जी ने कह दिया, उससे बड़ा आप किसका मानेंगे? है? हाँ, जब वो मैदान में आ जाए तो समझो कि जो है कोरोना वाकई में खत्म है। और कोरोना आता भी कब है? चुनाव के पहले आता है, चुनाव के बाद में आता है, हाँ, उसके बीच में चुनाव हो जाता है।
बहुत हुआ सम्मान बेटा, बहुत हुआ सम्मान, बहुत हुआ सम्मान।